Hello friends, welcome back to my YouTube channel Mr. Civil Engineer Guru आप सभी friends का स्वागत है मेरे YouTube channel पर Friends AutoCAD का नया tutorial लाया हूँ इस tutorial में हम discuss करेंगे about trim extend special condition ठीक है friends, हम कहीं से trim और extend simultaneously कर सकते हैं दोनों काम साथ में कहीं से कर सकते हैं ठीक है friends, previous tutorial में हमने discuss किया था trim extend command के बारे में, दोनों command जो है modify menu के command है ठीक है friends, please अगर आपने हमारा previous tutorial नहीं देखा है regarding trim and extend तो वे वीडियो देख लेना उसके बद आपको ये वीडियो अच्छे से समझाएगा हमने description जो description पर link प्रोवाइड किया है ठीक है friends, तो start करते हैं इस वीडियो को इस वीडियो को start करने से पिल एक favor करना अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को subscribe करके बिल आइकन को press करना आने वाली वीडियो की notification आपको time पर मिलते रहेगी और आप time पर ये वीडियो देखते रहेगी start करते हैं इस वीडियो को आप देख रहे है tr करके enter करुँगा select object ये वोडर select नवल करूए selectaked all करूंगा select all करने के बाद में enter करूँगा अब मुझेट को cut करना है या मुझे इस को cut करना है además this line को cut करना है back side को support मुझे इस को cut करने मैंने यहाँ पे क्लिक के दिया मेरा trim ہو गwn है ठीक weiß अब मैं चाहता हूँ कि मैं इस लाइन को साथ में क्या करूँ एक्स्टेंड करूँ उसके लिए हमें क्या करना होता था बाहर निकलना होता था command से बाहर निकल के फिर ex करके extend करके select object करना उसके बाद extend होता था अब हमने यहां पर trim किया है trim करने के बाद आपके keyboard में एक key है उसके नामे shift shift पे press करेंगे उसके बाद आप यहां पर इसको click करेंगे तो extend हो गया है ठीक है अगर आपको trim करना है उस key को shift वाली key को आपको release करना है उसके बाद इसको cut करना है यहांसे टेक है friends देखो cut करना है तो आपका cut हो रहा है यहांसे hope आप को I hope आपको समूझ आया होगा मैं फिर से एक बर repeat करता हूँ friends कि हम कहींसे trim और extend का काम साथ में कर सकते हैं साइमलटेनिसली कर सकते हैं तैंसे कर सकते हैं अगर मुझे यहां पर इसको ट्रिम करना है तो मैं साथ से पहले ट्रिम करूँगा तो मैंने आपको पहले ट्रिम करके अगर मुझे एक्स्टेंड करना है extend का काम करना है, तो मैं उसके लिए EX करूँगा, EX extend करने के बाद मैं क्या करूँगा, select object या select all करूँगा, मैं select all किया, उसके बाद enter करूँगा, अब मुझे इसको extend करना है, मैंने कर लिया extend अपना काम, ठीक है, मैं इन तीनों को extend करना था, मैंने extend कर लिया, लेकिन मुझे यह देखे ये मेरा Trim हो चुका है तो Trim और Extend हमने दोनों साथ साथ कर लिए तो यह हुआ Trim Extend Simultaneously ठेके फ्रेंडे ये था आपके लिए Special Condition में लाए थी कि कहीं से हम Trim भी Extend भी साथ में करेंगे अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना अगर स्टामजी आया तो लाइक करना शेयर करना ताकि वो भी सीख सके अटोकेट तो इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई